मुझे थाइरोइन बहुत सालों से है उसकी वज़ासे मुझे बहुत जल्दी मैनोपॉस भी हो गया था अब मैं 44 टर्ण कर जाओंगे 38 में मुझे हो गया था मैनोपॉस उसकी वज़ासे मुझे थोड़ा सा ना लेग में प्रॉब्लम होना और लेथार्जिक होना यह सब इसमें तो आपका थाइराइड यही है थाइराइड का मतलब यह होता है ट्रांस्पोर्ट फैक्टर गड़ बढ़ है अब्लाब नहीं हो रहा कुछ ऐसे लोगों में क्या क्या प्रॉब्लम आता है एड़ी में दर्द होती है पाओं अगर जैसे जमीन पर रखेंगे तो बह जबराड शुरू हो जाती है एड्रेनल और अटिवली फटीग शुरू हो जाती है एंजाइटी की कंडिशन रहती है तो मैं आपको यह साही चीज़े बता रहा हूं जो ट्रांस्पोर्ट नहीं होगा तो उसकी वजह से होता है ट्रांस्पोर्ट कराने के चाई की छन्नी मे खर्म पानी से दूलाई करतें हैं और उस समय क्या करते हो उस समय क्या करते हो चममत से प्रेशर बसका धासी आपके शरीमें अ्प्रेशच चाया से दिखाइब स्कीन हो जाता है ना है चाई की चन्नी में मलाई जम गई है तो डालेंगे तो ट्रांसपोर्ट होना शुरू हो जाएगा एक डम ठीक हो जाएगा उसके लिए मुझे कुछ जॉइन करना चाहिए आपकी क्लास में या मुझे कोई एक्सराइज कुछ नॉर्मल क्या करें अगर आपको जो प्रॉब्लम मैंना उसके हिसाब से क्योंकि यह थारेट बोल रहा हूं जी वेविना नियूरो मस्कुलो स्केलिटल प्रॉब्लम का है तो इसलिए कह रहा हूं जिनको जिनको अलग-अलग प्रॉब्लम से वह नंबर छोड़ेंगे ना तो फिर उनकी प्रॉब्लम को देखते हम सही